अस्सलाम वालेकुम। Science and religion, ये शब्द कुछ ऐसे शब्दों में हैं जो हमेशा से ही चर्चा में रहे हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि हम लोग सिर्फ science को मानते हैं, इसलिए रिलीजियस किताबों को नहीं मानते। आज हम इस वीडियो में इस टॉपिक पे बात करेंगे कि हमें science को मानना चाहिए या रिलीजियस किताबों को। Science नॉलेज का एक बहुत बड़ा सोर्स है जिससे हम नॉलेज हासिल कर सकते हैं, लेकिन हमें यह समझना चाहिए कि science नॉलेज का एक अकेला सोर्स नहीं है। Science के बुक्स से हमें बहुत सारी नॉलेज नहीं भी मिल सकते। एग्ज़ाम्पल, हमें अगर इंडिया के इंडिपेंडेंस, मुग़ल और हिस्टोरिक इवेंट्स के बारे में जानना हो तो हमें science का बुक नहीं बल्कि हिस्ट्री के बुक्स देखना पड़ेगा। दूसरा, कंट्री के इकोनॉमी, बिजनेस के तरीके और बिजनेस बढ़ाने के तरीके अगर जानना है तो हमें science का बुक नहीं बल्कि उसी फील्ड के बुक्स, कॉमर्स और इकोनॉमिक्स के बुक्स पढ़ना पड़ेगा। कंक्लूजन ये है कि जो जिसके फील्ड होगा उसी से नॉलेज लेना ही पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि हिस्ट्री का नॉलेज science के बुक से लिया जाए और science का नॉलेज इकोनॉमिक्स के बुक्स से लिया जाए। इसी तरह जब हम God, spirituality, morality, life before birth and after death, इन सब पे बात करेंगे तो हमें रिलीजियस बुक्स का सहारा लेना ही पड़ेगा। अब दूसरा सवाल ये खड़ा होता है कि रिलीजियस किताबों में बहुत सारे फेक किताबें हैं, तो हमें कैसे पता चले कि कौन सा बुक सही है और कौन से बुक्स को फॉलो करना चाहिए। ये सवाल खड़ा होना आम बात है क्योंकि हर फील्ड में ऐसे फेक बुक्स हैं, चाहे वो हिस्ट्री के हो, इकोनॉमिक्स के हो या कोई भी फील्ड के हो। आज के दौर में जहां मीडिया अवेलेबिलिटी में इतना करीब है, वहीं वो भी फेक न्यूज़ सच को झूठ के साथ मिला के फैलाते हैं। अब एक समझदार कॉन्शियस इंसान अपने ज़रूरत को न्यूज़ को हमेशा जांचता है, अलग-अलग सोर्सेज से कंपेयर करता है और सच तक पहुंचता है डिफरेंट सोर्सेज के नॉलेज हासिल करके। इसी तरह हमें अगर गॉड और religion के बारे में जानना है और इनका इम्पोर्टेंस हमारे ज़िंदगी में है, तो इस मामले में भी इमोशनल और बायस ना होके अलग-अलग रिलीजियस बुक्स को पढ़ के कंपेयर करके फैक्ट्स और ट्रुथ तक पहुंचना होगा। इसीलिए डायरेक्ट रिलीजियस बुक्स जो कि एक नॉलेज का बहुत बड़ा सोर्स है, उनका इनकार करना बेवकूफ़ी है। हमारी इस वीडियो का समरी ये है कि जैसे science एक नॉलेज का सोर्स है, उसी तरह रिलीजियस बुक्स भी एक नॉलेज का सोर्स ही है। Science का टॉपिक अलग है और रिलीजियस किताबों का टॉपिक अलग, लेकिन दोनों एक दूसरे के विपरीत नहीं हैं। It's religion and science, not religion versus science. हम हमारे आने वाले वीडियोस में science को और अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, जैसे क्या science हमेशा फैक्ट्स को ही माना जाता है, different sources and methods of knowledge और इसी तरह बहुत सारे नए टॉपिक्स। तब तक आप हमारे चैनल पे अपलोडेड वीडियोस देखते रहे और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देते रहे। अस्सलाम वालेकुम।